दोस्तो मैं दीपक सैनी इंसाफ टीवी से दोस्तो बेटियां जिन्दगी का एहम अंग होती हैं लेकिन हम बेटी की शादिये के उपर अपनी जिन्दगी का पूरी पूंजी लगा देते हैं और ऐसे करते हैं कि हमारी बेटी को कोई दिक्कत ना आए लेकिन मैं उन लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि अपनी बेटी की शादी करने से पहले या कुछ भी करने से पहले इस वीडियो को जुरूर देखें अरे माफ्तर जी बड़ी भागया शारी है आपकी लड़की जो हमारे लड़की और फैमिली दोनों को पसंद आगी नजाने कितनी लड़की देखी है इसमें पर कोई लड़की पसंदी नहीं आई आई आपसे पहले बड़ी ही समझदार और संसकार हो वाली है हमारी बेटी हमारा बेटा भी किसी मामली में कम नहीं है लाखों में एक है हमारा लाइज यह तो और भी अच्छी बात है अजे मैं तो कहता हूँ ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं अरे एक अच्छा सा मुरुद निकाली है और निप्टा देते हैं शुप काम को जी जैसे आप अच्छा समझें पर श्रमजी मेरे हिसाब से बच्चों की राय जान ली जाए तो ठीक रहेगा अजे कैसी बातें कर रहे हैं मास्टी आप बच्चों की राशी मिलवाई है और और होजाने देजीए नहीं अंकल जी आप लोगों को एक बर हमारी बात सुन लेनी चाहिए अपकी बात कैसी बात कि हमारी कुछ मांगे है मांगे मांगे कैसी माफ कीजेगा शायद आप लोगों को मेरी बात बुरी लगे पर इस रिष्टे को आगे बढ़ाने के लिए आप लोगों को हमें कुछ प्रूफ देने होंगे हमें आपकी बेटे के मेडिकल रिपोर्ट चाहिए और आपकी बेटे के एजुकेशन और इंकम के प्रूफ चाहिए पुलिस वरिफिकेशन के साथ आपकी बेटे का क्यारेक्टर सर्टिफिकेट और जिस घर में आप लोग रहे रहे हैं उस घर का ओनर्शिप प्रूफ चाहिए यह सभी प्रूफ देने के बाद फिर चाहिए राशी मिले ना मिले हम इस रिष्टे के लिए तयार है मास्टर जी यह सब क्या है माफ कीजिए शर्मा जी अगर मेरी बेटी ने कोई गलत बात कह दियो पर शर्मा जी जमाना बहुत तेजी से पड़ल रहा है जमाने के साथ साथ संसकारों को भी चेंज करना होगा नहीं तो यह रोज रोज तलाग के किस्से आगे बढ़ते चले जा रहे हैं इनको रोपना बहुत मुश्किल हो जाएगा अरे वाह आप की बातों का मतलब है कि हम जूटे हैं और हमें सथ साथ साबित करने के लिए प्रूफ देने होंगे अरे वाह सुनो जी मास्टर जी को भी बात करने का मौका दो कहिए मास्टर जी क्या है आपके मन में शर्मा जी, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप जूटे हैं, पर अगर आप घलत नहीं हैं, तो मुझे नहीं लगता कि प्रूब देने में आपको कोई परिचानी होनी चाहिए। शर्मा जी, मेरी पत्मी के दिहांत के बाद, मेरी दोनों बेटियां कभी भी मुझे एक पल के लिए दूड नहीं हुई। हज, मेरी लाडली वेटी, मेरा जिगर का टुड़ा, जिंदगी भर के लिए किसी दूसरे के साथ कैसे जा सकती हैं। ये जाने बिना, कि वो कौन है, कहां से आया है, क्या मेरी बिटिया को अच्छी तरह रख पाएगा। शर्मा जी, मैं अपनी बेटी का भागे तो नहीं बदल सकता। लेकिन उसके अच्छे भागे के लिए क्रियास तो करी सकता हूं। अच्छे करें सकता हूं। अंकल, अब आप ही बताइए, एक सुफ न्यूस्पेपर की आड के बेस पर कैसे मेरे पापा किसी के भी हाथ में मेरा हाथ सौप सकते हैं। कैसे विश्वास कर ले इन न्यूस्पेपर वालों के उपर जो पैसे लेकर किसी के बारे में कुछ भी चाप सकते हैं। अंकल, मैं एक लड़की हूं और शायद आप लोगों को मेरा पूलना अजीब लग रहा होगा। पर अंकल आपको पता है, आजकल सिर्फ 23% तलाग विचार ना मिलने की वज़े से और 77% तलाग जोट के वुनियाद पर रिष्टे बनने की वज़े से हो रहे हैं। हम लोग भेड चाल की तरह बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के चकर में बेटियों को बसाना भूलते जा रहे हैं। शादी से पहले हम लोग पुलिस स्टेशन, हॉस्पिटल या फिर किसी ओफिस में जाकर इंक्वाइरी करवानी की बज़ाए पंडितों से राशी विलवाना जरूरी समझते हैं। सोशल मीडिया पर अपने दिखावे के चकर में हम लोग लाखों रुपे सिर्फ और सिर्फ प्री वेडिंग शूट पर ही खर्च कर देने में लगा देते हैं। हमारे ही सबसे प्री वेडिंग शूट के बज़ाए अगर प्री वेडिंग इंक्वारी पर ध्यान दिया जाए तो शायद ये तलाग के किससे कुछ काम हो सकते हैं। और अंकर हम यह नहीं कह रहे हैं कि लड़के या लड़के वाले ही गलत होते हैं। ताली दोनों हातों से वर्ष्टी है। इसलिए आपके प्रूफ लेने से पहले हम आपको वो सारे प्रूफ देना चाहते हैं जो हम लोगोने आपसे मांगे है। शर्म जी एक आखरी बात आपसे और कहना चाहूंगा। कि इस तरह के फैसले कभी दिल से नहीं करने चाहिए। दिमाग से करने चाहिए। बाकी उपर वाले पर छोड़ देना चाहिए। उसके आज़ आपकी मासे। दोस्तों मेरा जी वीडियो दिखाने का किसी खो ठेस पहुचाना नहीं था। मैं शमा मांता हूँ अगर किसी खो ठेस पहुची है। मैं किसी नीजस पेपर वाले के खलाफ नहीं हूँ। मुझे जी शोशल मीडियो पर वीडियो मिली। और मुझे वीडियो इतनी अच्छी लगी कि मैंने सोचा कि इसको क्यों ना मैं अपने चैनल के माद्यों से दिखाऊं ताकि आज जो जिंदिगी में चल रहा है आज लड़के लड़कियों की शादी सक्सेस क्यों नहीं हो रही है जो वह इस वीडियो में आपको मिल जाएगा दोस्तों हम जब शादी करते हैं और लड़की की मैरीज की उपर हम वैडिंग ब्लैनर या इतना खर्चा करते हैं लेकिन उसके बावजूद भी पांचे मीनों के बार लड़के लड़की आप डिवोस के और सोचने लगती है यह नौबत क्यों आती है यह इस वीडियो में बताया गया है दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के उपर अमल जरूर किया जाए क्योंकि लड़की जो हमारी होती है उसको हम इतनी अच्छी परविश देते हैं इतना सब कुछ करते हैं लेकिन उसके बाद जब जब जे उनके डिवोस तर गल बहुत बात पहुंच अच्छा लगा मैंने अपने चैनल के मादियम से इसको शेयर करना जरूरी समझा अगर दोस्तों आपको जे वीडियो अच्छी लगी है तो इसको आगे शेयर जरूर करना तांकि जे हर एक तक पहुंच सके और ऐसी नोबनाय और हमारी बच्चियां है वो सेफ हो सके अवाद थैंक यू